नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया की सबसे महगी लकडी कौन सी है तो जाहिड सी बात है आप में सेया दिक्टर लोगों का जवाब होगा जंदर की लकडी लेकिन शाद आपको चाहन का हैरानी हो कि जंदर की लकडी दुनिया की सबसे महगी दुनिया की सबसे महःगी लकड़ी के आगे लाल चांदरा की कीमत 7 लाक रुपैसे बी जादा है और इस धर्ती पर मौझू सबसे ज़्यादा वेश कीमती चीजों में से एक है यह और इस लकडी को खरीदने से पहले अमीर से अमीर शक्स को दो बाई सोचना पड़ता है हमारे देश में जब भी सबसे महगी लकडी का नाम आता है तो उसमें चंदर की लकडी सबसी उपर होती है लेकिन असल में ऐसा नहीं है बलकि दुनिया की सबसे महगी लकडी तो सौने से भी ज़्यादा कीमती है बस आपको बताते कि इस लकडी को दुनिया में आप फ्रिकन ब्लैक बॉट के नाम से जाना जाता है दोस्तों जो चंदर की लकडी होती है वो पाँ से साथ हजार रुपे के बीच बीच बेखती है लेकिन एक लोग फ्रिकन ब्लैक बॉट की कीमत 8,000 पाउंड या नकी 7 लाग रुपे से भी जादा है और देखा जाए तो इतने पैसों में ते काम इंसान अच्छी खासी कार भी खरीच सकता है लेकिन सवाल आता है कि इस लकडी मैसा क्या है आखिर क्यों ये लकडी इतनी जादा महगी है ऐसी क्या खासियत है इस लकडी में जो इसे इतना जादा कीमती बनाती है दोस्तों दरस ले अफ्रिकर ब्लैकवोर्ड काफल दुल्डव लकडी है गाव बात जानती होंगे कि दुनिया में जो चीज जादा मुश्किल से मिलती है उसकी कीमत भी उतनी ही जादा होती है इसके लाबा ये लकडी कुछ किने चुने देशों में ही पन अपती है और उपरसन की दशकरी भी काफी जादा होती है वैसे इस लकडी की खासियती है कि ये लकडी बागी लकडियों के मकाफले काफी जादा मजबूत होती है और सालों साल इस लकड़ी का कुछ नहीं बिगड़ता और यही वचा है कि यह लकड़ी आस दुनिया की सबसे महगी चीजों में से बढ़ चुकी है और साथ ही आपको बता दे कि अफ्रिकन ब्लैक बोड यह इसके पेर आपको भारत में देखने को भी नहीं बिलेगा और जैसा कि इसके नाम सी पता चलता है कि अफ्रिकन ब्लैक बोड का पेर आफ्रिका में ही पाय जाता है और खास और से मन्त और डच्चिरी अफ्रिकी देशों का सुखा वातवरन इन पेरों के फल्ले फूले में सहायक होता है इन पेरों की लंबाई 25 से 40 फीट के असपास होती है यान की लंबाई में ये पेर इतनी जादा बड़े नहीं होते है वैसे सफ्रिकन ब्लैक बोड के पेरों को पूरी तरह से तयार होने में करीब 60 साल तक कसमन लग जाता है लेकिन कैन्य और तंजानिय जैसे देशों में अवाइद तसकरी की वज़ए से समय से पहले ही इन पेरों को काट दिया जाता है और इसी वज़ए से इन पेरों की संख्या में भारी कमी आती जा रही है और ये पेरा बेहत दुड़लव होते जा रहे है और दोस्तों इतनी चाहता दुड़ लव होने की वज़ा से ये लखड़ी आज इतनी चाहता महंगी है इस कलावा इस अफ्रिकी ब्लैक बॉट की लखड़ी का इस्टमाल कुछ खास तरह की चीजों को बनाने में किया जाता है हाला कि इस लखड़ी से फणिचर भी बना जाते हैं लेकिन ये बेहत महंगी होते हैं और एक आम इससान दोना लेने के बारे में सोच भी नहीं सकता है वैसे अफ्रिकी देशों में इसका इस्तिमाल शेहनाई पांसुरी और गिटार जाते म्यूजिकल इंस्ट्रुमेंट बनाने के लिए भी किया जाता है वैसे दोस्तों आ अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया की सबसे महंगी सबजी कितनी महंगी हो सकती है तो आप क्या कहेंगे लेकिन दुनिया में एक सबजी ऐसी भी है जो दिखने में तो खासकी जैसी लगती है लेकिन जो बात इसकी कीमत की आती है तो इसकी कीमत सौने को भी टक्कर देत पास होते हैं लेकिन आपको जानकर हरानी होगी कि इतनी जादा महगी होने के बावजूद भी सब्जी की डिमांड पुरी दुनिया में काफी जाता है हॉपशूट्स के जो फूल होते हैं वोसे हॉपकॉण का जाता है और इसकी जो टहनी होती है और इसे भी अलग तरीके से खाया जाता है और हॉपशूट्स की टहनी से इसकी सब्जी तयार की जाती है साथ इसकी टहनीों का अलचार भी पनाया जाता है हापशूट्स के जो फूल होते हैं वो काफी तीखे होते हैं और इसकी सब्ची में कई तरह के एंटिबाइटिक्स पाय जाते हैं और एंटिबाइटिक्स होने की वज़े से इस कास्तमाद दमाओ के तोर पर भी किया जाता है वैसे उस तुनिया की सबसे महगी सबची यानि की हबशूट के बारे में आपकी क्या रहा है और क्या आप इतनी महगी सबची खाना पसंद करेंगे कॉमेंट का कि जरू बता है तो आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आयोगा वीडियो चलगते वीडियो को प्लीज लाइकिन शेयर सब्सक्राइब करें और ऐसी इंफ़र्मेटर वीडियो आगे भी देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो आज किल पर सतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जाहें जबार